PurvanchalExpressway से Gorakhpur को जोड़ने के लिए बन रहे GorakhpurLinkExpressway का 74% से ज्यादा काम पूरा कर लिया गया है। उम्मीद की जा रही है कि साल के अंत तक 91.35 किलोमीटर लंबा ये लिंक expressway यातायात के लिए खुल जाएगा। इस expressway के बन जाने से Gorakhpur से lucknow और दिल्ली से आगरा जाने में लगने वाला समय बचेगा। expressway के दोनों ओर बिजनेस कॉरिडोर भी बनाया जाएगा। यूपी सरकार ने इसके लिए 200 करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया है। इस औद्योगिक इकाइयों की स्थापना के साथ ही वेयरहाउस भी बनाए जाएंगे, जिसमें औद्योगिक गतिविधियों को बढ़ावा मिलेगा। साथ ही रियल एस्टेट मार्केट में भी बूम आएगा। वर्तमान में lucknow से Gorakhpur जाने के लिए दो रास्ते उपलब्ध हैं। नेशनल हाईवे 27 के माध्यम से दोनों शहरों के बीच की दूरी करीब 269 किलोमीटर है और इसमें करीब 5 घंटे लगते हैं। PurvanchalExpressway से जाने पर Gorakhpur से lucknow 321 किलोमीटर है और इसमें करीब 5.5 घंटे लगते हैं। GorakhpurLinkExpressway के बन जाने से PurvanchalExpressway तक पहुंचना आसान हो जाएगा। इससे दोनों शहरों के बीच की दूरी भी घट जाएगी और यात्रा में 5.5 घंटे की बजाय 3.5 घंटे ही लगेंगे। UP expressways industrial development authority के अनुसार जून 2023 तक लिंक expressway का 74% निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। क्लियरिंग एंड ग्रबिंग का काम 100%, मिट्टी का 93%, जीएसबी का 71% और डीबीएम का 66% काम पूरा हो चुका है। expressway पर कुल प्रस्तावित 342 स्ट्रक्चर्स में से 226 बनकर तैयार हो चुके हैं। 91.35 किलोमीटर लंबा यह लिंक expressway Gorakhpur जिले के जैतपुर गांव से शुरू होता है और आजमगढ़ जिले के सालारपुर गांव में PurvanchalExpressway से जुड़ता है। ये लिंक expressway Gorakhpur, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर और आजमगढ़ से होकर गुजरेगा। इस लिंक expressway को वाराणसी के साथ एक अलग लिंक रोड के जरिए जोड़ा जाएगा। लिंक expressway से Gorakhpur और आजमगढ़ के बीच आवाजाही आसान और तेज हो जाएगी। माल ढुलाई में तेजी आने से व्यापारियों को ज्यादा फायदा होगा। साथ ही इस expressway के बन जाने से Gorakhpur से दिल्ली और आगरा जाना भी आसान हो जाएगा। GorakhpurLinkExpressway राप्ती नदी, आमी नदी, कुआनो और घाघरा नदी से होकर निकलेगा। expressway पर 9 इंटरचेंज होंगे। इन्हें जैतपुर NH 27, Khajni, Bansgaon, Kauriram और गोला भीटी रावत, खतनी, बांसगांव, सिकरीगंज रोड, राम जानकी मार्ग नेशनल हाईवे और सिकरीगंज बेलघाट मार्ग पर बनाया जाएगा। भूमि लागत समेत परियोजना की स्वीकृति करीब 5,876 करोड़ रुपए।